नमस्कार किसान भाइयों, यदि आपने इस साल गेहूं की फसल लगाई है और आप गेहूं की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन लेना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्प्रे बताऊंगा जिसे आप अपने गेहूं पर बालियां निकलने से पहले, अर्थात जब आपकी गेहूं की फसल गबोट अवस्था में हो उस समय लगाते हैं तो आपकी जो गेहूं की फसल है उसकी पैदावार डबल हो जाएगी। किसान भाइयों किसान भाइयों जिस समय हम गेहूं की बुवाई करते हैं तो उस समय हमारी एक चॉइस होती है कि जब हमारी गेहूं की फसल पककर आए तो उसमें अनाज भी अच्छा निकले और भूसा भी भरपूर मात्रा में निकल आए। तो इसके लिए किसान भाइयों हम अपने गेहूं की फसल को समय से खाद देते हैं, फर्टिलाइजर देते हैं और उसे जिस भी पोषक तत्व की आवश्यकता होती है उसे भरपूर मात्रा में लगा देते हैं किसान भाइयों। परंतु किसान भाइयों हम जो सबसे बड़ी गलती करते हैं वो हम इसी अवस्था में करते हैं, जब पैदावार लेने का मौका आता है तो हम उस समय चूक जाते हैं। क्योंकि किसान भाइयों जब हमारी गेहूं की फसल गबोत अवस्था में आती है या बाली निकलने की अवस्था में आती है तो ये अवस्था पैदावार बढ़ाने की आखिरी अवस्था होती है। यदि हम इस अवस्था में अपनी गेहूं की फसल में स्प्रे को कर देते हैं या इस दवा को लगा देते हैं तो हमारे गेहूं की फसल से पैदावार तो अच्छी मिल जाती है और हमें उससे मुनाफा भी बढ़िया हो जाता है किसान भाइयों। तो इसके लिए किसान भाई मैं आपको बता दूं, जब आपकी गेहूं की फसल इस अवस्था में हो, जो फसल आप देख रहे हैं इस समय, इस अवस्था में होनी चाहिए, बाली पूरी नहीं निकलनी चाहिए, बाली उसके अंदर होनी चाहिए। जो आप बाली देख रहे हैं किसान भाइयों इस प्रकार की बाली होनी चाहिए और आपको लगे कि हमारी गेहूं की फसल लगभग 10 से 12 दिन के बाद में निकल आएगी, तो उससे पहले आपको इसका स्प्रे करना है किसान भाइयों। इससे क्या होता है किसान भाइयों, जब आप इस स्प्रे को कर देते हैं तो जो हमारी गेहूं की बाली होती है वो लंबी निकलती है, दाने भरपूर मात्रा में भरते हैं और बाली मजबूत निकलती है। पौधे को जो पोषक तत्वों की जरूरत होती है फास्फोरस और पोटाश की, वो कंप्लीट हो जाती है, पूरी हो जाती है। और जब बाली निकलती है तो काफी लंबी बाली निकलती है किसान भाइयों, और बाली के अंदर बीमारियां भी कम से कम आती हैं। तो इसके लिए किसान भाइयों जो आपको मार्केट से दवाइयाँ लेकर आनी है, जो फर्टिलाइजर लेकर आने हैं, एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेकर आना है npk 0 52 34। इसके साथ में किसान भाई आपको ऐड करनी है boron. Boron आपको 20% वाली ऐड करनी है जो स्प्रे वाली आती है, और लगभग 150 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करनी है किसान भाइयों। इसके साथ में आपको तीसरा प्रोडक्ट ऐड करना है किसान भाइयों, आपको करना है कीटनाशक। आपने अक्सर देखा होगा गेहूं की फसल में काले रंग के कीट लग जाते हैं, एफिड वगैरह लग जाते हैं, भुनका मच्छर लग जाते हैं काले वाले, जो हमारी फसल में काफी नुकसान करते हैं, जिसे हम चैपा बोलते हैं। तो इसके लिए किसान भाई आपको एक कीटनाशक लेना है। कीटनाशक में किसान भाई आप थाइमिथोक्सम 25% वाला ले सकते हैं 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। यदि आपको थाइमिथोक्सम नहीं मिलता है तो आप इमिडाक्लोप्राइड 17.8% वाली ले सकते हैं 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाइयों। लेकिन दोनों कीटनाशक में से आपको केवल एक ही कीटनाशक लेना है, दोनों नहीं लेने किसान भाइयों। अब आपको इनका घोल तैयार करना है। घोल तैयार करते समय किसान भाइयों आपको बहुत ही सावधानी रखनी है। जो आपने npk 0 52 34 लिया है, इसका घोल आपको अलग बाल्टी में तैयार करना है, अर्थात आपको दो बाल्टियां लेनी है। एक बाल्टी में आपको npk 0 52 34 का घोल बनाना है और दूसरी बाल्टी में किसान भाई आपको जो कीटनाशक लिया आपने उसका और boron का, इन दोनों का घोल तैयार करना है। अर्थात मान लीजिए आपको अपनी गेहूं की फसल में छह पंप पानी लगाना है, तो आपको दो बाल्टियाँ लेनी है। एक बाल्टी में आपको छः लीटर पानी में जो आपका npk 0 52 34 है इसका घोल तैयार करना है और दूसरी बाल्टी में आपको किसान भाइयों जो आपने Boron लिया है और कीटनाशक लिया है, इन दोनों का घोल तैयार करना है किसान भाइयों। जब इनका घोल तैयार हो जाए तो आपको जो स्प्रे वाला पंप है उसे लेना है और पंप को पानी से पहले आधा भर देना है और पानी से आधा भरने के बाद में दोनों में से एक एक लीटर दवाई डाल देनी है और पंप को अच्छे से भर देना है। और भरने के बाद में किसान भाइयों आपको अपनी फसल पे स्प्रे लगा देना है किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आप इसे एक जगह मिक्स करेंगे, एक जगह घोलेंगे तो जो npk 0 52 34 होता है काफी ठंडा हो जाता है, जिससे जो दूसरी दवाइयाँ वो फटने का डर रहता है और जब दवाई फट जाती है तो दवा हमारे खेत में अच्छे से काम नहीं करती किसान भाइयों। तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। और स्प्रे करते समय आपकी गेहूं की फसल में पर्याप्त नमी होनी चाहिए और मौसम साफ हो। और जिस समय आप स्प्रे करेंगे किसान भाइयों आपकी फसल में ओस नहीं होनी चाहिए, अर्थात इस दवा का स्प्रे आप दोपहर के समय कर सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आप अपने गेहूं की फसल में इन दवाइयों का स्प्रे करते हैं, सही मात्रा में लगाते हैं, सही से अप्लाई करते हैं, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप अपने गेहूं की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर मैंने चैनल पेज पर देखा, आप वहां से ले सकते हैं और अपनी फसल का फोटो डालकर किसी भी फसल के बारे में कोई भी जानकारी ले सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.